नमस्कार, आप सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में मैं HP GK के कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस करूंगा जो कि Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur के द्वारा प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए थे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो जाते हैं, सारी चीज़ें हम डिटेल में देखेंगे। पहला क्वेश्चन है, who was first information commissioner of Himachal Pradesh? तो कौन था पहला इंफॉर्मेशन कमिश्नर? इसमें राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी पीसी राणा, जिनका पूरा नाम है प्रेम सिंह राणा। तो हिमाचल प्रदेश में जो है पहला फर्स्ट टाइम जो कॉन्स्टिट्यूट हुआ था स्टेट स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन, वो हुआ था 2006 में, फरवरी 2006 में ये कॉन्स्टिट्यूट हुआ था। तो उस टाइम यहाँ पर जो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर बने थे वो थे पीसी राणा। ठीक है, तो और जो ये आपका आरटीआई एक्ट था 2005 में पास हुआ था, उसी के प्रोविज़न के अंतर्गत ये गठन किया गया था स्टेट में। और जो अगर इंडिया की बात करें सेंट्रल चीफ इंफॉर्मेशन कमीशन, तो वो थे फर्स्ट वजाहत, ठीक है, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, हबीबुल्लाह, हबीबुल्लाह। तो ये इस तरह से आप नाम याद रखिएगा। और जो अभी अगर हम वर्तमान की बात करें, स्टेट के जो आपके चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर हैं वो हैं आपके 2017 से बने हैं, वो है श्री नरेंद्र चौहान। ठीक है जी, श्री नरेंद्र चौहान आप नाम याद रखिएगा। ठीक है जी, नरेंद्र चौहान हैं जो स्टेट के चीफ इलेक्शन कमीशन है। और अगर हम सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन की इंडिया की बात करें तो आपके हैं वाई के सिन्हा, यानी यशवर्धन कुमार सिन्हा। ठीक है जी, तो वाई के सिन्हा आप इंडिया के याद रखें। ठीक है जी, तो ये भी इम्पॉर्टेंट हो जाता है। और यहाँ पर आपको टेन्योर भी इनका पता होना चाहिए कि इनका टेन्योर कितना होता है। इनका टेन्योर होता है या तो सिक्स ईयर्स या फिर सिक्सटी फाइव ईयर्स एज तक। ठीक है जी, तो टेन्योर भी केवल पूछ लिया जाता है पॉलिटिकल साइंस में आपसे क्वेश्चन इस तरह से इनका। और यहाँ पर दो नाम और लिखे हैं, ये भी बड़े इंपॉर्टेंट है। एस चक्रवर्ती जो हैं, एस चक्रवर्ती कौन थे? एस चक्रवर्ती पहले गवर्नर थे हिमाचल प्रदेश के। तो पहले गवर्नर कब बने? जब स्टेटहुड पूरा प्राप्त हो गया, पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त हो गया था हिमाचल प्रदेश को। तो 25 जनवरी 1971 को पहले जो गवर्नर बने थे वो थे एस चक्रवर्ती। ठीक है, तो इंडियन सिविल सर्विसेज थे, इंडियन सिविल सर्विसेज से थे ये, और 1977 तक रहे। और यहाँ पर जो एन सी मेहता है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये जो थे ये फर्स्ट चीफ कमिश्नर थे हिमाचल प्रदेश के। जब आपका अप्रैल फोर्टी एट में, अप्रैल फोर्टी एट में जब हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ था 1948 में, तो उस टाइम पर एन सी मेहता पहले जो है चीफ कमिश्नर बने थे। और ये जनवरी 1950 तक रहे थे, ठीक है जी। और दूसरे तीन ही तीन ही चीफ कमिश्नर रहे हैं हिमाचल प्रदेश में। दूसरे थे ई पेंद्रलमून और तीसरे थे भगवान सहाय, ठीक है। तो ये नाम आप याद रखिएगा, इस तरह से काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं आपके एडमिनिस्ट्रेटिव हिस्ट्री की अगर बात करें हिमाचल की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which year All India Radio centre was set up at Shimla, ठीक है जी। तो ऑल इंडिया रेडियो जो है, ये आकाशवाणी भी बोलते हैं ऑल इंडिया रेडियो को, तो प्रसार भारती का ही यूनिट है ऑल इंडिया रेडियो। तो शिमला में कब ये सेटअप हुआ था, इसमें राइट आंसर है आपका ऑप्शन ए, चौड़ा मैदान में है ये शिमला में। अगर आपने चौड़ा मैदान देखा होगा शिमला से, अगर आप रिज से यूनिवर्सिटी की तरफ जाएं तो वहाँ पर बीच में मिल जाएगा आपको All India Radio, All India Radio centre. Next question है, who headed the Punjab reorganisation commission 1966, ठीक है जी। पंजाब रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन 1966 इसका गठन क्यों किया गया था? क्योंकि अकाली दल एक पंजाब सूबे की, पंजाब प्रांत की डिमांड कर रहा था, तो इसलिए इसका ये कमीशन गठित किया गया था। तो इसके हेड कौन थे यहाँ पर ये पूछे गए हैं। तो उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये जो कमीशन था इसका गठन रिकमेंडेशन पर हुआ था। एक पार्लियामेंट्री कमेटी थी, सरदार हुकम सिंह कमेटी, ठीक है। तो सरदार हुकम सिंह, कई बार आपको इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है जी, ये कमेटी पूछ ली जाती है, सरदार हुकम सिंह पार्लियामेंट्री कमेटी, ठीक है। ये जो सरदार हुकम सिंह जी थे ये पार्लियामेंटेरियन रहे और ये जो है स्पीकर भी रहे हैं, ठीक है जी, लोकसभा के स्पीकर भी रहे हैं। तो इनकी अध्यक्षता में एक पार्लियामेंट्री कमेटी गठित हुई थी। उन्होंने रिकमेंड किया था एक कमीशन का गठन की जो है एक कमीशन बनाया जाए पंजाब की रीऑर्गेनाइजेशन के लिए। तो वो कमीशन था शाह कमीशन, जे सी शाह। तो यहाँ पर जे सी जो शाह थे इनके अंतर्गत ये पंजाब रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन का गठन हुआ था 1966 में, जिसके आधार पर 1 नवंबर 1966 को हरियाणा अलग स्टेट बन गई थी और बहुत सारी जो बहुत सारे एरियाज थे वो हिमाचल प्रदेश में मिला दिए गए थे, जैसे कि लाहौल स्पीति, कांगड़ा और ऊना का एरिया, ठीक है, वो काफ़ी सारी जगहें जो है वो हिमाचल प्रदेश में मिलाई गई थी जेसी शाह की। और जो ये जेसी शाह थे, ठीक है जी, इन इनके अंतर्गत एक और बड़ा इंपॉर्टेंट शाह कमीशन रहा है 1977 में शाह कमीशन। और ये जो 1977 का शाह कमीशन था, आपको पता होना चाहिए कि 1975 में जो नेशनल इमरजेंसी लगी थी इंडिया के अंदर, वहाँ पर बहुत ज़्यादा एक्सेसेस हुए थे, बहुत ज़्यादा जुल्म हुआ था। तो उसकी इंक्वायरीज़ के लिए जो कमीशन गठित किया गया था वो जेसी शाह का कमीशन गठित किया गया था। और जेसी शाह जो थे ये बाद में ट्वेल्थ जो थे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बने, ठीक है जी। तो ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है यहाँ पर कि ये twelfth chief justice of India बने जयंती लाल छोटे लाल शाह, ठीक है जी। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपका। और फैज़ल अली, एच एन कुंजरू, और पानीकर, ठीक है जी। तो ये भी एक कमीशन पहले बना था, ठीक है, जिसके चेयरमैन थे फैजल अली और के एम पानीकर और एच एन जो कुंजरू थे ये वहाँ पर मेंबर थे, ठीक है। तो स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन का जो ये 1954 में बना था कमीशन, ठीक है, तो ये सक्सेसफुल नहीं हुआ था, ठीक है, कमीशन। तो हिमाचल के बारे में उस टाइम कुछ खास नहीं हो पाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, new year festival in Chandra and Bhaga valley is no is called, ठीक है जी। तो न्यू ईयर का फेस्टिवल क्या कहलाता है चंद्रा और भागा की वैली में? ये हालदा कहलाता है। यहाँ पर ऑप्शन बी राइट आंसर है, ठीक है। इसी तरह से तिब्बतन, यहाँ पर एक तिब्बतन फेस्टिवल भी मनाया जाता है, तिब्बतन न्यू ईयर, वो लोसर कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो हालदा है। तो चंद्रा और भागा जो वैलीज हैं ये आपकी निकलती हैं लाहौल स्पीति में और लाहौल स्पीति के तांडी में मिलती हैं आपस में, ठीक है। तो मिलने के बाद जो है ये पत्तन वैली कहलाती है। वैली का नाम भी आप याद रखिएगा, पत्तन वैली, पत्तन वैली कहलाती है। और जो चंद्रा माना जाता है कि चंद्रमा की बेटी हैं और जो भागा है वो सूर्य के पुत्र हैं और दोनों ने जो है आपस में विवाह कर लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which town of Himachal is known as Chhoti Kashi? Chhoti Kashi के नाम से जाना जाता है मंडी को। ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर है, क्योंकि मंदिर यहाँ पर बहुत ज़्यादा हैं नदी के किनारे किनारे, ब्यास नदी के किनारे किनारे, तो इसकी इसी वजह से इसको छोटी काशी के नाम से जाना जाता है मंडी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the Hatu fort in HP is located in the territory of. एक तो हाटू पीक है वो आपकी शिमला डिस्ट्रिक्ट में है, और हाटू फोर्ट है ये भी आपका शिमला डिस्ट्रिक्ट में है। तो कोटखाई प्रिंसिपैलिटी थी उसके कोटगढ़ क्षेत्र में, ठीक है जी, कोटखाई के कोटगढ़ क्षेत्र में ये जो है आपका हाटू फोर्ट था। हाटू फोर्ट एक काफ़ी अच्छी पोस्ट मानी जाती थी, ठीक है जी। गोरखाओं ने भी यहाँ पर कब्जा करके रखा, कुल्लू के राजाओं ने भी यहाँ पर काफ़ी टाइम कब्जा करके रखा, और फिर अंग्रेज़ों ने भी काफ़ी टाइम अपने पास इसको रखा हाटू फोर्ट को। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पोस्ट मानी जाती थी हाटू पोर्ट, हाटू फोर्ट, ठीक है। तो यहाँ पर none of these right answer रहेगा, ये सतलुज वैली में है, ठीक है। आ, बाकी सारी चीज़ें जो है ये आ, बाकी सारी ऑप्शंस गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when did Mahatma Gandhi visited Dharampur Solan HP and delivered a speech? ठीक है जी, तो महात्मा गांधी जी कब आए थे? 1939 में धर्मपुर आए थे, ठीक है। चार पांच बार महात्मा गांधी जी जो है एचपी में विजिट किए हैं। एक बार ये राजकुमारी अमृत, राजकुमारी अमृत कौर जो है मनोर विला उनका जो रेजिडेंस है शिमला में, वहाँ भी उनके पास ठहरे हैं। तो महात्मा गांधी के बारे में काफ़ी सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं, वो हम नेक्स्ट वीडियोस में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the first Himachali sports person to receive Arjuna award? ठीक है, अर्जुना अवार्ड दिया जाता है किसी की बहुत ही डिस्टिंग्विश्ड सर्विस हो स्पोर्ट्स के क्षेत्र में, तो उनको अर्जुना अवार्ड दिया जाता है। तो सबसे पहला अर्जुन अवार्ड दिया गया था सुमन रावत को। सुमन रावत जो है ये इनका स्पोर्ट्स में काफ़ी बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है, ठीक है। इन्होंने जो है एशियन गेम्स जो हुई थी, टेंथ एशियन गेम्स 1986 में साउथ कोरिया में सियोल में, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। वहाँ पर ये भी आप याद रखिए कि 3000 मीटर में एथलेटिक्स में ये इन्होंने हिस्सा लिया था, वहाँ इनको ब्रॉन्ज मेडल मिला था, ठीक। इसी तरह से नेक्स्ट ईयर ही 1987 में इन्होंने जो है सैफ जो साउथ एशियन गेम्स होती हैं, वहाँ पर इन्होंने 1500 मीटर और 3000 मीटर की रेस में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था, ठीक है जी। और 1986 में इनको ये जो है अवार्ड दिया गया था सुमन रावत को। काफ़ी इम्पॉर्टेंट पर्सनैलिटी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who took keen interest in promotion of Chamba embroidery and rumal. ठीक है, जो चंबा रुमाल है आपको पता होना चाहिए, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है चंबा रुमाल, क्योंकि चंबा रुमाल जो है इसको GI tag, geographical geographic indication, geographical indication जो है आपका उसका टैग दिया गया है, जीआई टैग दिया गया है जीआई एक्ट 1999 के अंतर्गत, ठीक है जी। तो आप मुझे और बताइए और कौन-कौन सी आइटम्स हैं जिन्हें जीआई टैग हिमाचल प्रदेश में दिया है, आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, आपको वो चीज़ें सारी पता होनी चाहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। और जो हम देखते हैं कि अर्लीएस्ट जो रिपोर्टेड फॉर्म है चंबा रुमाल की, वो मिलती है बेबे नानकी से रिलेटेड है। बेबे नानकी जो है वो सिस्टर थी, किनकी सिस्टर थी? गुरु नानक देव जी की सिस्टर थी बेबे नानकी। तो सबसे पहला हमें वहाँ पर मिलता है ये चंबा रुमाल का एग्जाम्पल। तो यहाँ पर राइट जो ऑप्शन है वो आपका ऑप्शन डी होगा, कमला देवी चट्टोपाध्याय। कमला देवी चट्टोपाध्याय ने काफ़ी काम किया एक्चुअल में, इन्होंने क्राफ्ट के एरिया में काफ़ी काम किया, ठीक है। इस वजह से जो है इनको पद्म विभूषण से भी नवाजा गया है और पद्म भूषण भी इनको मिला है, ठीक है। पद्म भूषण जो कि आपका भारत रत्न के बाद थर्ड, थर्ड हाईएस्ट जो है पद्म भूषण सिविलियन अवार्ड है, वो इनको 1955 में मिला था और 1987 में इनको second highest civilian award Padma Vibhushan मिला था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, the Masroor temple of Kangra is built in which century. ठीक है जी, किस सेंचुरी में मसरूर टेम्पल कांगड़ा के बने थे? तो इसमें सी राइट आंसर है, ठीक है, एट्थ सेंचुरी में। तो यहाँ पर एक दो चीज़ें आप और याद रखिएगा, कुछ लोग तो मिथिक जो मिथिक मिथिकली इसको कहा जाता है कि शायद पांडवों ने यहाँ पर निर्माण करवाया था, लेकिन एट्थ सेंचुरी आप याद रखिए। और पांडवों से भी आप ये याद रखिए इनका संबंध जो है पांडवों से भी माना जाता है माइथोलॉजी में। और दूसरा जो आप यहाँ पर याद रखिएगा कि यहाँ पर इन्हें एलोरा, ठीक है जी, एलोरा ऑफ हिमाचल प्रदेश भी कहा जाता है, एलोरा ऑफ एचपी, ठीक है जी। और एक और चीज़ आप याद रखिए, अगर पूछा जाए अजंता ऑफ हिमालयाज, ठीक है जी, अजंता, अजंता और एलोरा का आप याद रखिएगा थोड़ा सा डिफरेंस कि अगर एलोरा ऑफ एचपी पूछ लिया जाएगा तो आपका मसरूर टेम्पल होगा, और अगर अजंता ऑफ हिमालय पूछ लिया जाएगा तो आपका ताबो मठ होगा, जो ताबो मठ जो आपका लाहौल स्पीति में है। तो ये दस क्वेश्चंस थे और इनके बारे में रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन थी मैंने कोशिश की है कि आपको वो सारी जानकारी मिले। हाँ, तो इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को। धन्यवाद।